Hello students, welcome back. ये क्वेश्चन 1996 के गेट एग्जाम में पूछा गया था। आपको ये डायग्राम गिवन है और कहा है इस मल्टीप्लेक्सर की आउटपुट ढूंढो। चार ऑप्शंस गिवन है। ओके, तो आपको पता है मल्टीप्लेक्सर की प्रॉपर्टी है जब ए और बी यानी कि सिलेक्ट लाइन 0 0 है तो फर्स्ट इनपुट आउटपुट में आ जाएगी, यानी कि उस केस में आउटपुट होगी सी। जब ये 0 1 है तो सी बार, जब ये 1 0 है तो थर्ड इनपुट आउटपुट में आ जाएगी, और जब ये है 1 1 तो ये फोर्थ इनपुट आउटपुट में आ जाएगी। Okay, so let's write equation for this. 0 0 यानी कि ए बार बी बार, उस केस में आउटपुट है सी। सिमिलरली 0 1, जब ए है 0 और बी है 1, उस केस में सी बार प्लस 1 0 के केस में भी फिर से सी बार, और लास्ट केस है जब ए और बी दोनों 1 1 है, इस केस में आप देख सकते हो आउटपुट आएगी सी। ओके, अब क्या ये इक्वेशन सच में सही है या नहीं, लेट्स चेक इट। मान लो इनपुट की वैल्यू है 1 0। ओके, इस केस में डायग्राम के हिसाब से आउटपुट आनी चाहिए सी बार। ओके, देखो 1 0 मीन्स 3, यानी कि थर्ड इनपुट आउटपुट से कनेक्ट हो जाएगी। चेक करते हैं तो 1 0 के लिए आप देख सकते हो ये पूरी टर्म 0 हो जाएगी बिकॉज बी की वैल्यू 0 है। ये टर्म भी 0 हो जाएगी बिकॉज बी की वैल्यू 0 है। ये टर्म भी 0 हो जाएगी बिकॉज ए की वैल्यू 1 है बट यहां पे ए बार है तो 1 बार 0। सिर्फ यही टर्म आपको 1 दे सकती है बिकॉज ए बी बार 1 होगा, तो यहां पे आपको मिलेगा 1 डॉट सी बार। ओके, और ये तीनों तो 0 0 होगी, यानी कि 1 dot C bar plus 0 plus 0 plus 0, तो आप देख सकते हो output I C bar which is correct, हमें सी बार ही चाहिए थी, तो आप देख सकते हो ये इक्वेशन सही है। नाउ लेट्स एनालाइज कि इनमें से कौन सा ऑप्शन इस इक्वेशन से मैच कर रहा है। ऑप्शन ए और बी आपको दिख रहे हैं गलत है। देखो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में तीन टर्म्स हैं और यहाँ पे चार हैं, so these both are not equal. Option B कह रहा है ए बी और सी, इन तीन वेरिएबल्स का और ले लो। ओके, अब आप देख सकते हो इसे सिंप्लीफाई करने पे भी ये कभी ए बी और सी का और नहीं बनेगा। Okay, you can try to simplify this equation. Option C सही है, it is actually option C. Option C कैसे है इसकी बात करते हैं। देखो सबसे पहले ऑप्शन डी देख लो, वो क्लियरली रिजेक्ट हो जाएगा। आप इस ऑप्शन डी को एक्सपेंड कर सकते हो, यानी कि ऑप्शन डी के लिए कैनोनिकल एसओपी ढूंढ सकते हो, वो इस इक्वेशन से मैच नहीं करेगा। ऑप्शन सी कैसे सही है?
ये है A XOR B XOR C, यानी कि हम तीन वेरिएबल्स का एक्सॉर ले रहे हैं। आपको पता है एक्सॉर की वैल्यू वन आती है जब odd number of inputs one है, यानी कि इन तीनों में से कोई भी odd number of inputs one हो जाए तो टोटल तीन इनपुट्स हैं, इनमें से या तो कोई भी एक वन हो तो हम कहेंगे odd number of inputs one है, या तीनों की तीनों वन हो उस केस में भी हम कह पाएंगे कि odd number of inputs one है। अब कोई भी एक वन हो, यानी कि या तो ए वन हो बाकी दोनों जीरो, या बी वन हो या सी वन हो। ओके, आप देख सकते हो सी वन हो यानी कि ये टर्म ए और B zero C one, B one हो उसके लिए ये टर्म है, ए और बी दोनों जीरो और बी वन। और ये है, सबसे पहले इसकी बात करते हैं, ये है ए वन और बाकी दोनों जीरो, यानी कि ये वाला केस कंप्लीटली कवर हो गया। कोई भी एक टर्म वन हो तो उसके लिए ये, कोई भी एक वेरिएबल वन हो उसके लिए ये तीनों टर्म्स हैं। सेकंड केस इज ये तीनों के तीनों वन हो उसके लिए ये रहा। ओके, तो आप देख सकते हो ये इक्वेशन एक्सॉर की ही इक्वेशन होगी, क्योंकि ये एक्सॉर की हाई वाली प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। हाई वाली प्रॉपर्टी मींस एक्सॉर की आउटपुट हाई कब आएगी, ऑड नंबर ऑफ वंस वाला case. Okay, so option C is correct.